नमस्कार शिक्षार्थियों, आप सभी का एनआईओ स्टूडियो में स्वागत है। आज हम बात करेंगे लाइब्रेरी साइंस के उच्चतर माध्यमिक विषय के सूचना के स्रोत भाग दो के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं आज का विषय। प्राथमिक स्रोत, जिसको हम प्राइमरी सोर्स भी कहते हैं, ये वे स्रोत हैं जिनमें ऐसी मौलिक सूचना का समावेश होता है जिसे प्रथम बार प्रकाशित, सूचित अथवा लिपिबद्ध किया गया है। तो इसका मतलब प्राइमरी सोर्सेज में हम वो सूचना पाते हैं जिसको पहली बार प्रकाशित किया जा रहा है या जिसको पहली बार लिखा जा रहा है। और या ये भी हो सकता है कि इसमें जो पहले से ज्ञान है उसको नई व्याख्या दी जा रही है, उसको नए ढंग से समझाया जा रहा है या उसका कोई नया प्रयोग सामने आया है जिसकी चर्चा करी जा रही है। तो प्राइमरी सोर्स में वो ज्ञान होता है जिसको हम कहते हैं फर्स्ट हैंड अकाउंट, मतलब पहली बार जिसके बारे में पता चल रहा है। और इसके क्या उदाहरण हैं? इसके उदाहरण जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, समाचार पत्र, तकनीकी प्रतिवेदन। तकनीकी प्रतिवेदन का मतलब है टेक्निकल रिपोर्ट्स। मतलब आपको ये जानना ज़रूरी है कि जो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, जो आर एन डी संस्थाएं होती हैं, वो शोध करती हैं, फिर अपना जो शोध में आया है, पता चला है, उसको वो लिखती हैं, छापती हैं टेक्निकल रिपोर्ट्स की तरह। और ये जानना ज़रूरी है कि टेक्निकल रिपोर्ट्स जो होती हैं उनको, उनका संचार बहुत लिमिटेड होता है, मतलब वो इन हाउस जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर है प्राय उन्हीं के इस्तेमाल के लिए टेक्निकल रिपोर्ट्स लिखी जाती हैं। तो टेक्निकल रिपोर्ट्स हो गया क्योंकि उसमें जैसे तकनीकी प्रतिवेदन और उसमें फर्स्ट हैंड अकाउंट होता है, मतलब जो भी शोध हुआ उसके बारे में सब कुछ पहली बार टेक्निकल रिपोर्ट्स द्वारा डॉक्यूमेंट करा जाता है। अब आपको पता है जैसे छात्र शोध प्रबंध, शोध प्रबंध क्या है? थीसिस या डेजर्टेशन। विश्वविद्यालयों में जो, विश्वविद्यालयों में जो शोधकर्ता होते हैं या रिसर्चर्स होते हैं जो पीएचडी करते हैं, तो वो अपना जब शोध पूरा हो जाता है तो वो उसको लिखते हैं, तो उस डॉक्यूमेंट को कहते हैं डेजर्टेशन।
तो ये भी एक तरह का प्राइमरी सोर्स है, प्राथमिक स्रोत है। फिर सम्मेलन मतलब कॉन्फ्रेंस, सम्मेलन में प्रस्तुत किया गया कोई आलेख या कोई काम जो कार्य किसी विद्यार्थी ने या किसी रिसर्चर ने किया है, तो किसी कॉन्फ्रेंस में प्रेजेंट करा गया प्रेजेंटेशन, ये भी एक, या कॉन्फ्रेंस पेपर, ये भी एक तरह का प्राइमरी सोर्स माना जाता है। पेटेंट और स्टैंडर्ड्स, ये सारे प्राथमिक स्रोत हैं, ये सारे प्राइमरी सोर्सेज हैं, क्योंकि इनमें जो नई इन सूचना होती है उसकी खोज होती है और उसको पेटेंट द्वारा पहली बार सूचित किया जाता है। देखिए शिक्षार्थियों, आपने देखा कि प्राथमिक स्रोतों के कई सारे उदाहरण हैं, और जैसे कि न्यूज़पेपर्स जिसे हम समाचार पत्र कहते हैं, जर्नल आर्टिकल्स, शोध पत्रिकाओं में छपने वाले लेख, ये सारे, या पीएचडी स्टूडेंट्स जो लिखते हैं थीसिस, उन उस सब, ये सारे उदाहरण हैं प्राथमिक स्रोतों के। पर ये जानना आपके लिए ज़रूरी है कि इन सारे प्राथमिक स्रोतों के साथ कुछ समस्याएं भी होती हैं। शिक्षार्थियों, हम ये सब जानते हैं कि दुनिया भर में बहुत शोध हो रहा है, बहुत अध्ययन हो रहा है। शोध और अध्ययन के चलते बहुत पुस्तकें छप रही हैं, बहुत स्तोत्र छप रहे हैं, और किसी भी एक विषय में भी आप देखेंगे कि बहुत सारे स्तोत्र हैं, बहुत सारी पुस्तकें हैं, बहुत सारे सोर्सेज हैं। और ये भी एक दूसरी समस्या है कि कोई भी पाठक, कोई भी विद्यार्थी एक एक क्षेत्र के सभी स्रोतों की जानकारी नहीं रख सकता। तो इसमें मदद करने के लिए कि शोधकर्ता को या विद्यार्थी को या किसी अध्यापक को जो एक क्षेत्र में शोध कर रहा हो, ये जानने के लिए आवश्यक है कि उस क्षेत्र में क्या छप चुका है, क्या पढ़ाई हो चुकी है, क्या शोध हो चुका है। इसके लिए कई पुस्तकें छापी जाती हैं और उनको हम कहते हैं सेकेंडरी सोर्स या द्वितीयक स्रोत। सूचना के द्वितीयक स्रोत अपने अस्तित्व के लिए सूचना के प्राथमिक स्रोतों पर निर्भर हैं। सूचना को पुनः व्यवस्थित करने के आधार पर द्वितीयक स्रोतों के चार समूह हैं। स्क्रीन पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और इसका ये मतलब हुआ कि सेकेंडरी सोर्सेज में जो जानकारी दी होती है वो कहाँ से ली जाती है, वो किसके बारे में होती है, वो प्राइमरी सोर्सेज के बारे में होती है। तो इस इस स्क्रीन पे दी हुई जानकारी का सार ये है कि सेकेंडरी सोर्स जानकारी देते हैं प्राथमिक स्रोतों के बारे में। मतलब सेकेंडरी सोर्सेज जानकारी देते हैं प्राइमरी सोर्सेज के बारे में। और सेकेंडरी सोर्सेज के चार समूह क्या हैं? इंडेक्स या सारांश रूप। सारांश मतलब एब्स्ट्रैक्ट होता है, और आपको जैसे पता है एब्स्ट्रैक्ट मतलब सारांश मतलब जैसे कोई आर्टिकल, कोई लेख है उसमें क्या छपा है पूरा, तो उसको अगर हमें उसकी उसको संक्षिप्त में देना हो तब हम उसका एक सारांश लिखते हैं। तो सारांश बताता है कि पूरे लेख में क्या है। तो सेकेंडरी सोर्सेज के डिफरेंट ग्रुप्स हैं, इंडेक्स या एब्स्ट्रैक्ट, सर्वेक्षण रूप जिसे सर्वे कहते हैं, संदर्भ पुस्तकें जिसको हम रेफरेंस बुक्स भी कहते हैं, और तकनीकी अनुवाद के रूप में। हम इसमें एक के एक एक करके चर्चा करेंगे। सारांश रूप जैसे मैंने बताया कि पूरे लेख में क्या है उसका सारांश संक्षिप्त में दिया रहता है। सर्वेक्षण रूप प्रायः यह देखा गया है सर्वेक्षण रूप में, जिसको हम एडवांसेस के नाम से जानते हैं, एडवांसेस या एनुअल रिव्यू, एनुअल एडवांसेस या एनुअल रिव्यू, ये एक उदाहरण है। तो इसमें क्या होता है, शोध के किसी एक क्षेत्र के ऊपर इसमें सर्वे किया जाता है और उसके बारे में बताया जाता है। और सारांश रूप में क्या है, जिसको हम अंग्रेजी में और हो सकता हो बहुत सारे शिक्षार्थियों को पता भी हो, इंडेक्सिंग या एब्स्ट्रैक्टिंग जर्नल्स बोलते हैं या इंडेक्सिंग या एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विसेज बोलते हैं। तो इंडेक्सिंग या एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विसेज में क्या होता है, मान लीजिए लाइब्रेरी साइंस की इंडेक्सिंग या एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विस के, का मैं एक उदाहरण देती हूँ। जैसे कि लीसा है, library and information science abstract. तो ए, ए, हमें अगर शोध करना हो तो हम लाइब्रेरी साइंस के सारी शोध पत्रिकाओं को तो नहीं पढ़ सकते, सारी शोध पत्रिकाओं के बारे में जानकारी नहीं रख सकते, तो उसके लिए हमें इन सेकेंडरी इस सेकेंडरी सोर्स के ऊपर निर्भर करना पड़ता है। अगर इस सेकेंडरी सोर्स को हम देखेंगे जो मैंने बताया लीसा, तो उसमें हमें समझ में आएगा कि हमारे क्षेत्र, लाइब्रेरी साइंस के क्षेत्र में क्या-क्या पत्रिकाएँ हैं और उन्होंने क्या-क्या छापा है। सर्वेक्षण रूप में जैसे मैंने बोला एडवांसेस या एनुअल रिव्यूज़ होते हैं, तो ये advances, advances in library science, annual reviews in psychology, annual reviews विभिन्न विषयों में छपते हैं। तो वो क्या करते हैं, किसी एक क्षेत्र के बारे में सर्वे करके उसके बारे में जानकारी देते हैं। संदर्भ पुस्तकें जैसे आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, थिसारस, डिक्शनरी, इंसाइक्लोपीडिया, ये सारे उदाहरण हैं संदर्भ पुस्तकों के और इनको हम रेफरेंस सोर्सेज भी कहते हैं। रेफरेंस सोर्सेज वो होते हैं जिनमें हम कवर टू कवर जिनको पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती, हम रेफरेंस सोर्सेज कंसल्ट करते हैं, देखते हैं जब हमें कोई विशेष जानकारी चाहिए होती है। जैसे थिसारस में हमें किसी वर्ड का पर्यायवाची देखना है या सिनोनिम देखना है तो हम एक थिसारस को देखते हैं, पर हम थिसारस को कवर टू कवर नहीं पढ़ते हैं। डिक्शनरी में किसी शब्द का हमें मतलब देखना है, किसी शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, अगर इसके बारे में हमें जानकारी हासिल करनी है तो हम डिक्शनरी देखते हैं। तो ये सारी संदर्भ पुस्तकें हैं, रेफरेंस बुक्स, मतलब कि जिनको हम कवर टू कवर नहीं पढ़ते, बट किसी विशेष जानकारी के संदर्भ में इनको हम देखते हैं। तकनीकी अनुवाद के रूप में मान लीजिए कोई लेख छपा है फ्रेंच में या जर्मन में और उसे हमें हिंदी में अनुवाद करना है जिससे कि ज़्यादा लोग पढ़ सकें, या उसे अंग्रेजी में अनुवाद करना है जिससे कि वो ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके, तो वो भी ट्रांसलेटेड वर्क, मतलब जो काम अनुवाद करा गया है, जिस काम का अनुवाद करा गया है और अनुवाद करके जो आ रहा है वो भी एक सेकेंडरी सोर्स होता है। अब इंडेक्स का क्या अर्थ है? इंडेक्स में क्या करते हैं, जिसका अर्थ है संकेत करना या प्रदर्शित करना। तो किसी भी इंडेक्सिंग या एब्स्ट्रैक्टिंग सर्विस जर्नल में क्या होता है, सबकी सारे जर्नल्स के को इंडेक्स करा जाता है, संकेत करा जाता है, उनकी लिस्टिंग करी जाती है, तो वो हो गया एक तरह का इंडेक्स। और ये एक तरह का सेकेंडरी सोर्स है या द्वितीय स्रोत है। और सेकेंडरी सोर्स क्या करते हैं, ये प्राइमरी सोर्स का अवलोकन करके संबंधित मतों का चयन करके उन्हें आसानी व शीघ्रता से पुनः प्राप्ति के लिए सहायक क्रम में व्यवस्थित करते हैं।
तो इंडेक्सेस या सारांश रूप में क्या होता है? इस श्रेणी के अंतर्गत वांग्मय सूचियाँ, सारांशीकरण, जिसको हम कहते हैं कि इसको फुल टेक्स्ट अगर दिया है तो उसको संक्षिप्त में या कंडेंस कंडेंस करके प्रस्तुत करते हैं। सर्वेक्षण रूप, ये प्रकाशन प्राथमिक एवं द्वितीयक साहित्य का सर्वेक्षण करके निम्न सहायता प्रदान करते हैं। मतलब जैसे कि एनुअल रिव्यूज़ या एडवांसेस, ये एग्जाम्पल्स हैं। एनुअल रिव्यूज़ हर क्षेत्र में आते हैं, जैसे psychology, annual reviews of psychology, annual reviews of biochemistry. तो ये क्या करते हैं, ये विषय के एक पहलू को प्रकाशित करते हैं, के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं, विषय के महत्वपूर्ण साहित्य को प्रकाश में लाते हैं। और आगे सर्वेक्षण रूप में क्या होता है, अध्ययन के विशिष्ट क्षेत्र की प्रगति को दर्शाते हैं। शिक्षार्थियों, ये यहाँ पे मैं फिर से इस पे रेखांकित करना चाहूँगी इसको कि ये सर्वेक्षण जो एनुअल रिव्यूज़ या एडवांसेस होते हैं, ये दिखाते हैं कि एक विशिष्ट क्षेत्र में, एक एक शोध के एक क्षेत्र में कितनी प्रगति हुई है, किसी विषय के क्षेत्र में कितना शोध हुआ है, कितनी प्रगति हुई है, क्या एडवांसेस हुए हैं, क्या लेटेस्ट ट्रेंड्स आए हैं। जो वार्षिक समीक्षाएँ, जिसको हम अंग्रेजी में एनुअल रिव्यूज़ कहते हैं, एनुअल प्रोग्रेस आदि बोलते हैं। तो ये सब हमको दर्शाते हैं, दिखाते हैं कि कितनी प्रगति हुई है एक क्षेत्र में, कितना शोध हुआ है एक क्षेत्र में, कितना अध्ययन हुआ है एक क्षेत्र में। और उपभोक्ता के विशेष समूह को ध्यान में रखते हुए किसी विषय के प्राथमिक साहित्य को सरल व समझने योग्य रूप में प्रस्तुत करता है ये सर्वेक्षण। अब जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये संदर्भ पुस्तक और यहाँ पे ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ऑफ इंग्लिश है, उसका कवर पेज। तो इसमें क्या होता है, रेफरेंस बुक्स में जैसे मैंने आपको समझाया कि रेफरेंस बुक्स हम cover to from first page to last page नहीं पढ़ते, हम इसको देखते हैं या पढ़ते हैं जब हमको कोई विशेष जानकारी चाहिए होती है। जैसे शिक्षार्थियों, आपको पता होगा अगर आपको किसी शब्द का अर्थ जानना है तो आप क्या करेंगे, डिक्शनरी देखेंगे, पर आप डिक्शनरी पूरी नहीं पढ़ेंगे। या किसी शब्द की क्या कैसे उत्पत्ति हुई है तो उसको जानने के लिए आप डिक्शनरी देखेंगे। तो डिक्शनरी को शब्दकोश बोलते हैं, जो कि एक तरह की संदर्भ पुस्तक है।
और डिक्शनरी के अलावा guide books, year books, atlas, ये सारे भी उदाहरण हैं संदर्भ पुस्तकों के। अब अनुवाद मतलब ट्रांसलेशन, प्राथमिक स्रोत के उपभोक्ता जो मूल स्रोत की भाषा के जानकार नहीं हैं के लाभ के लिए किसी दूसरी भाषा में अनुवादित करते हैं तो अनुवाद सेकेंडरी सोर्स बन जाता है। ये जानना बहुत ज़रूरी है सभी शिक्षार्थियों के लिए। जैसे कोई लेख रूसी भाषा या चीनी भाषा व जापानी भाषा में है तो और उसे हम चाहते हैं कि हमारे हिंदी के पाठकों तक भी पहुँचे, तो जब उसको अनुवाद किया जाता है तो वो सेकेंडरी सोर्स बन जाता है। शिक्षार्थियों, जैसे आपने देखा कि जानकारी के सूचना के स्रोत को हम तीन में विभाजित करते हैं, प्राथमिक स्रोत, द्वितीयक स्रोत और तृतीयक स्रोत। तो द्वितीयक स्रोत में कौन सी जानकारी होती है? द्वितीयक स्रोत सूचना के प्राथमिक व द्वितीयक स्रोतों पर आधारित होते हैं। मतलब कि इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि टर्शरी सोर्सेस, तृतीयक स्रोतों को हम टर्शरी सोर्सेस भी बोलते हैं, और टर्शरी सोर्सेस में जो सूचना दी होती है वो किन पे आधारित होती है? वो द्वितीयक और प्राथमिक स्रोतों पर आधारित होती है। और तृतीयक स्रोतों को सामान्यतः प्राथमिक या द्वितीयक स्रोतों में से संकलित किया जाता है। प्राथमिक अथवा द्वितीयक स्रोतों का चयन करने में खोजकर्ता की मदद करते हैं। ये क्या? ये तृतीयक स्रोत मदद करते हैं विद्यार्थियों की। किस तरह से मदद करते हैं? ये टर्शियरी सोर्सेज मदद करते हैं प्राइमरी और सेकेंडरी सोर्सेज तक पहुँचने में। और ये तृतीयक स्रोत प्राथमिक और द्वितीयक स्रोतों के लिए मार्गदर्शन देते हैं। शिक्षार्थियों, आपने इस सेशन में देखा कि हम इंफॉर्मेशन सोर्सेज को किस तरह विभाजित करते हैं, प्राइमरी सोर्सेज, सेकेंडरी सोर्सेज और टर्शियरी सोर्सेज। और आपने इसमें ये भी जाना कि प्राइमरी सोर्सेज के क्या उदाहरण हैं, जैसे आप कोई शोध कर रहे हैं, शोध लेख लिख रहे हैं या समाचार पत्र, ये उदाहरण है प्राइमरी सोर्सेज के। सेकेंडरी सोर्सेज है वो सोर्सेज जो कि प्राइमरी सोर्सेज पे बेस्ड हैं, जैसे इंडेक्सिंग जर्नल्स या एब्स्ट्रैक्टिंग जर्नल्स।
या ट्रांसलेटेड वर्क, ये सारे सेकेंडरी सोर्सेज के उदाहरण हैं। और ये महत्वपूर्ण, ये बात जानना बहुत महत्वपूर्ण है कि ये सारे सेकेंडरी सोर्सेज बेस्ड होते हैं प्राइमरी सोर्सेज पे और टेरिशरी सोर्सेज जानकारी देते हैं प्राइमरी सोर्सेज और सेकेंडरी सोर्सेज के बारे में। मुझे पूरी आशा है कि आपने इस सेशन से जानकारी हासिल करी होगी। धन्यवाद।